हेलो वेलकम फ्रेंड, एक बार फिर स्वागत है आपका Study Heights पर। मैं हूं ks tomar. सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इग्नू ने हाल ही में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स की हैं। सो आज मंथ की लास्ट डेट है। सो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कौन-कौन सी वो इंपॉर्टेंट अपडेट है जो इग्नू ने जनवरी 2023 के अंदर की हैं। तो सबसे पहले जो अपडेट की गई थी वो है आपके ऑनलाइन एडमिशन्स को लेकर। जिन स्टूडेंट ने लास्ट सेशन में एडमिशन लिया था ऑनलाइन प्रोग्राम में, उन सभी के जून 2022 वाले एग्ज़ाम्स इस बार कंडक्ट होंगे और उनके एग्ज़ाम फॉर्म भी इग्नू की वेबसाइट पे अवेलेबल है। आप यहाँ पर लिंक देख पा रहे होंगे, यहाँ पर वो लिंक है। साथ ही साथ ऑनलाइन प्रोग्राम की जो DATESHEET है वो भी इग्नू ने डिक्लेयर कर दी है। उसके लिए भी आप न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट सेक्शन में देख सकते हैं, यहाँ पर ऑनलाइन प्रोग्राम की DATESHEET भी मेंशन की गई है। साथ ही साथ उसके बाद जो एक बड़ी अपडेट इग्नू की देखने को मिली वो है इग्नू के री रजिस्ट्रेशन को लेकर, क्योंकि आप जानते हैं कि इग्नू के जनवरी 2023 के री रजिस्ट्रेशन अभी ओपन है और उसकी लास्ट डेट को इग्नू ने 31 जनवरी 2023 तक एक्सटेंड किया था और यानी कि आज 31 जनवरी है तो आज इसकी लास्ट डेट है। हालांकि अभी इसके लिए कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है कि लास्ट डेट आगे एक्सटेंड होगी या नहीं होगी। सो आज ही लास्ट डेट मानते हुए आज अपना री रजिस्ट्रेशन आप कंप्लीट करें अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं। देन जो लास्ट बड़ी अपडेट है जो इग्नू ने कुछ ही दिन पहले की है वो है आपकी DATESHEET को लेकर, क्योंकि जून 2023 के एग्ज़ाम अब आने वाले हैं जो कि ऑफलाइन एग्ज़ाम्स हैं, उन सभी के लिए एक TENTATIVE DATESHEET इग्नू ने रिलीज़ की है। तो जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में DATESHEET का ऑप्शन है। ये वही ऑप्शन है जहाँ पर आपको TENTATIVE DATESHEET मिलेगी। देन आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट होंगे और यहाँ पर आप देख पाएंगे नीचे दिया गया है DATESHEET for conduct of June 2023 term and examination tentative. ये 30 जनवरी को यहाँ पर अपडेट की गई है। देन जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने DATESHEET पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड होकर आ जाएगी। आप देख सकते हैं 24 जनवरी को ये प्रिपेयर की गई थी और ये अभी TENTATIVE DATESHEET है। इस DATESHEET में आपको कोई भी डेट मेंशन नहीं की गई है। यहाँ पर डे 1, डे 2, डे 3 इस तरह से दिया गया है कि कौन-कौन से एग्जाम किसके बाद होंगे, ये आइडिया आपको हो जाएगा। बट यहाँ पर कोई डेट मेंशन नहीं है कि जून में किस डेट से एग्जाम शुरू होंगे और कब ख़त्म होंगे। तो ये अभी इनिशियल स्टेज पे अभी ये DATESHEET प्रिपेयर की गई है। आने वाले कुछ दिनों में इसकी और अपडेट आपको देखने को मिलेंगी, जिसमें आपको कंप्लीट इनकी डिटेल्स दी जाएंगी, इनकी डेट्स दी जाएंगी कि कौन सी डेट पर कौन सा एग्ज़ाम आपका होगा। सो आप सभी पैनिक ना करें कि DATESHEET आ गई है तो आपकी डेट भी डिक्लेयर होगी होंगी। इग्नू हर बार हर सेशन में ऐसे ही करता है कि आपको TENTATIVE DATESHEET देता है, उसके कुछ दिन बाद फाइनल DATESHEET अपडेट होती हैं। देन आप अपने एग्ज़ाम की कंफर्म डेट जान पाते हैं। तो फिलहाल ये डेट शीट आ चुकी है। अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इसी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं जिस तरीके से मैंने आपको अभी दिखाया। एंड अदरवाइज़ अगर आप डाउनलोड ना भी करेंगे तो इस, अगर आप डाउनलोड नहीं भी करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अभी ये डेट शीट फाइनल नहीं है। आने वाली अपडेट में जब भी इनकी डेट्स डिक्लेयर होंगी देन मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, तब आप इसे डाउनलोड करके इसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। बट आपको ये डेट शीट एक ही बेनिफिट देगी कि आपको आपके एग्ज़ाम्स का पैटर्न पता चल जाएगा कि आपके एग्ज़ाम कौन से सब्जेक्ट के एग्ज़ाम पहले होंगे और कौन से के बाद में। तो इसलिए ये डेट शीट आपके लिए हेल्पफुल रहेगी, अदरवाइज इसमें कोई कुछ खास ऐसा है नहीं जो अभी आपके लिए हेल्पफुल हो। सो उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन भी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। और प्लीज़ अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care and good bye.